Good morning twelfth class. आज हम करेंगे unit ten, training in sports. सबसे पहले करेंगे हम इसका इंट्रोडक्शन। ट्रेनिंग, ट्रेनिंग में क्या है, जो ये ट्रेनिंग है ये पर्टिकुलर एक स्किल है। प्रशिक्षण का अर्थ है, मीन ट्रेनिंग का अर्थ है किसी व्यक्ति को कोई विशेष गुण सीखे, सिखलाना। इसका मतलब क्या है, किसी विशेष व्यक्ति को कोई भी किसी भी प्रकार का गुण सिखलाना। इसके बाद है इसकी definition. Del S, Dale S बीच प्रशिक्षण किस प्रकार से परिभाषित किया जाता है या करते हैं। एक ऐसा सुव्यवस्थित कार्य प्रणाली जिससे लोगों को कोई विशेष गुण किसी विशेष उद्देश्य के लिए सिखाती है। इसके बाद है स्पोर्ट्स ट्रेनिंग। इस sports training athletics a specific type of physically fitness competitive and to improve this specified type, type of training in training के रिलेटेड। इसमें क्या है, खेल प्रशिक्षण। खेल प्रशिक्षण में क्या है, खेलों में खिलाड़ियों को भी, जो खेल होते हैं उसमें खिलाड़ियों को विशेष प्रकार की शारीरिक योग्यताएं, अंगों को, अंगों की आवश्यकताएं होती है और इन अंगों को सुधारने के लिए एक विशेष प्रकार की प्रशिक्षण की बहुत ज़्यादा आवश्यकता होती है। जैसे मान ले किसी एथलेटिक्स या एथलेटिक्स का या खिलाड़ी की अक्षमता को बढ़ाने के संबंधित प्रशिक्षण को खेल प्रशिक्षण कहा जाता है। व्यायाम के संबंधी क्रियाओं में लड़ी एवं किसी खेल आयोजन की तैयारी के लिए भी हम खुराक को भी खेल प्रशिक्षण के तौर पर परिभाषित करते हैं। जो भी हम खुराक होती है उसको हम खेल प्रशिक्षण के रूप पर परिभाषित करते हैं। उसके बाद है जो विज्ञान की वह शाखा होती है जो खेल प्रशिक्षण को सुधारने में हमारी बहुत ज़्यादा मदद करता है, खेल को सुधारने में बहुत ज़्यादा मदद करता है, प्रदर्शन को सुधारने में उद्देश्य एवं शारीरिक क्षमता के को ठीक ढंग से करने, ठीक ढंग से बढ़ाने के लिए कई तरह की प्रशिक्षण विधियाँ होती हैं। जब हम खेल कूद में भाग लेते हैं तो हमारा सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन होता है। इसके बाद है इसके मीनिंग, इसका मीनिंग क्या होता है? जो भी इसके मीनिंग में क्या स्ट्रेंथ है, इसमें क्या है, फिजिकली एक्टिविटी, वेल्थ है, डेली विनिंग। मूल मूल रूप से खिलाड़ी को प्रदर्शन, जो भी खिलाड़ी होते हैं उसको मूल रूप से अपना प्रदर्शन दिखाने में ताकत की स्थिरता और लचक, समन्वय और तालमेल संबंधी क्षमताओं पर बहुत ज़्यादा निर्भर करता है। इन कारकों को बेहतर बनाने के लिए उन्हें बहुत सारे अपने आप में सुधारने के लिए, उसे इनको सुधारने के लिए खेल सुधारने के लिए खेल प्रशिक्षण दिया जाता है। खेल प्रशिक्षण के कार्यक्रम स्वास्थ्य एवं सहयोग के साथ साथ अपने अपने उसके जो खुद के खुद के तत्वों को भी सुधारना बहुत ज़रूरी होता है। हमें शारीरिक गतिविधियाँ करने के सही तकनीकी समझाते हैं। इसके बाद है इसके टाइप ऑफ द स्ट्रेंथ. इसके टाइप, इसमें क्या क्या आएगा, जो sports level and type of strength, strength in in endurance by sprint सौ मीटर रेस इन। इसमें क्या है, प्रतिरोध पर काबू पाने की योग्यताएं, मांसपेशियां किन तंत्रिका जो मांसपेशियों की शक्ति कहलाती, जो पर, प्रतिरोध पर काबू पाना योग्यताओं की मांसपेशियों की शक्ति कहलाती है। शक्ति शारीरिक क्रियाओं के लिए भी बहुत ज़्यादा आवश्यक होती है। उसके बाद ये प्रतिस्पर्धा जैसी तीव्रता की जाती है इस पे जो भी इसमें होता है। इसके बाद है स्टेक स्ट्रेंथ। शक्ति किस प्रकार से परिभाषित करते हैं? ऐसा बल जो एक मांसपेशी या मांसपेशियों का समूह, एक मांसपेशी या मांसपेशियों के समूह एक अधिकांशता के प्रतिरोध के रूप विरोध लगाया जाता है। इसके बाद है टाइप। इसमें क्या आएगा, इसके विभिन्न खेल शक्तियों के चरणों को विभिन्न प्रकार की आवश्यकताएं होती है। मान लीजिए जैसे कि इसमें क्या है, टाइप ऑफ द में इसमें है सौ मीटर की रेस, सौ मीटर की दौड़ में दौड़ने वाले एक स्प्रिंटर कहलाता है। जो सौ मीटर की दौड़ दौड़ता है वो एक स्प्रिंटर कहलाता है, जिससे वो ना अपनी अलग अलग तरह की शक्ति है, उसको अलग अलग तरह की शक्तियों की आवश्यकता होती है। शक्ति को निम्न भागों में बांटा गया है। नंबर एक, स्थिर शक्ति। स्थिर शक्ति कौन सी होती है? यह मांसपेशियों की स्थिरता, यह जो भी मांसपेशियां होती है उसकी स्थिति को प्रतिरोध के रूप में कार्य करने में भी हमारी बहुत ज़्यादा मदद करती है। शक्ति, यह आइसोमेट्रिक शक्ति भी कहलाती है, डायनामेटिक शक्ति भी कहलाती है। इसके बाद है सेकंड, गतिशील शक्ति। गतिशील शक्ति में क्या होता है? यह मांसपेशियों के प्रतिरोध के विरोध कार्य करने की क्षमता में हमें गतिशील बनाने में भी हमारी बहुत ज़्यादा मदद करते हैं। इसे हम आइसोटोनिक शक्ति भी कहते हैं। इसके बाद है।